दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Vivo के फ़ोन में ऐड कैसे बंद करते हैं। आपके पास एक Vivo का फ़ोन है और आपके डिस्प्ले पर बार बार ऐड आ जाती है। आप ऐड को कट करते हैं, ऐड बंद नहीं होती है, ऐड पर क्लिक हो जाता है, फिर प्ले स्टोर ओपन हो जाता है। तो इस तरह से अगर आप परेशान हो गए हैं, आपके Vivo के फ़ोन में बार बार ऐड आ रही है, तो इस video को अगर आप पूरा एंड तक देख लेंगे, इसके बाद दोस्तों आपके Vivo के फ़ोन पर हमेशा के लिए ऐड आना बंद हो जाएगी। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, आपको ऐप्स सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके मोबाइल की ऐप्स आपको दिखाई देगी। सी ऑल पर आप क्लिक करेंगे, सारी ऐप यहाँ पर आपको दिखाई देगी। लेकिन हो सकता है दोस्तों यहाँ पर आपको मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट या ऐप मैनेजमेंट इस तरह से सेटिंग मिले, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। अब यहाँ पर दोस्तों आपको वो ऐप ढूंढना है जिस ऐप का नाम नहीं है और लोगो भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपके फ़ोन में जाने अनजाने में गलती से आपसे एक ऐप डाउनलोड हो गई है और वही ऐप दोस्तों आपको बार-बार ऐड दिखा रही है। वो एक मालवेयर हिडन ऐप है जो आपसे गलती से डाउनलोड हुई है। आप शायद गूगल से कुछ डाउनलोड कर रहे होंगे या आपने व्हाट्सएप फेसबुक से कोई फाइल डाउनलोड की होगी तो वो ऐप भी साथ में डाउनलोड हो गई है। अगर आप ऐप ड्रॉ में आएंगे तो यहां पर आपको ऐप दिखाई नहीं देगी, वो हिडन ऐप है, छुपी हुई ऐप है। आपको उसे ढूंढ कर डिलीट करना है तो आपके मोबाइल में दोस्तों ऐड आना बंद हो जाएगी। तो आपको सेटिंग में आना है, यहां पर ऐप्स सेटिंग के अंदर आ जाना है। अब यहां पर दोस्तों आपको बहुत ही ध्यान से देखना है तो आपको एक ऐप दिखाई देगा। आप देखेंगे यहां पर मेरे फोन में यहां पर सभी ऐप दिखाई दे रही है और ऊपर में दोस्तों आप देखेंगे व्हाइट कलर का लोगो है, लेकिन यहां पर नाम नहीं दिखाई दे रहा है, सिर्फ कितने एमबी की ऐप है वो दिखाई दे रहा है। आप देखेंगे यहां पर सात एमबी की ये ऐप है लेकिन नाम नहीं है। यही दोस्तों वो हिडन ऐप है जो बार बार Vivo के फोन में ऐड दिखा रही है। अगर आपको इस तरह से ऐप नहीं मिल रही है तो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं। आपको क्या करना है, बैक आना है सेटिंग में, आपको यहां पर क्या करना है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस सेटिंग में आना है। इसके बाद यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डार्क थीम, ये सेटिंग आपको ऑन करना है तो आपके Vivo के फोन में डार्क थीम अप्लाई हो जाएगी। ये सेटिंग आपको नोटिफिकेशन पैनल में भी मिल जाएगी, यहां से भी आप डार्क थीम को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इसे ऑन करने से दोस्तों क्या होगा, डिस्प्ले पूरा ब्लैक हो जाएगा तो ऐप का जो व्हाइट लोगो है वो आपको दिख जाएगा। ठीक है, यहां से हम बैक आते हैं, वापस से यहां पर आते हैं ऐप्स सेटिंग में, यहां पर आते हैं ऐप्स सेटिंग में, यहां पर करते हैं सी ऑल। तो यहां पर आप देखेंगे मेरे Vivo के फोन में दोस्तों यहां पर फिर भी नहीं दिखाई दे रहा है व्हाइट लोगो। आप देखेंगे डार्क थीम मैंने कर दिया है, फिर भी यहां पर व्हाइट लोगो दिखाई नहीं दे रहा है। ये बहुत ही खतरनाक डेंजरस ऐप है, आपको इसे फौरन डिलीट करना होगा। ठीक है, हो सकता है आपको यहां पर व्हाइट लोगो दिख जाए, नहीं भी दिखता है तो आपको इस तरह से एमबी लिखा हुआ दिख जाएगा। जैसे कि यहां पर मेरे फोन में दिख रहा है, कोई भी नाम नहीं है, सिर्फ एमबी दिख रहा है। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहां पर आपको पहले क्या करना है, स्टोरेज एंड कैच, इस पर क्लिक करना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके सारा के सारा डेटा डिलीट कर देना है। डिलीट बटन पर क्लिक करके ये डिलीट हो गया। अब बैक आना है। अब यहाँ पर इस ऐप को डिलीट करना है। ये डिलीट बटन है, अनइंस्टॉल लिखा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है तो ऐप डिलीट हो जाएगा। आप देखेंगे ऐप डिलीट हो गया है, कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर पहले एमबी दिखाई दे रही थी, अब दिखाई नहीं दे रहा है। डार्क थीम को हमने बंद किया तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐप डिलीट हो गया है। ऐप डिलीट हो गया मतलब कि दोस्तों आपके Vivo के फोन में आपको हमेशा के लिए ऐड दिखाई नहीं देगी, ऐड बंद हो जाएगी। इसके बाद भी मैं दोस्तों आपको दो सेटिंग और बता देता हूं ताकि पूरी तरह से ऐड बंद हो जाए। आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आपको साइट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी पॉपअप एंड रिडायरेक्ट। ये सेटिंग को ओपन करना है, सेटिंग ऑन है, ये सेटिंग को ऑफ कर देना है। इसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में एक सेटिंग मिलेगी Ads की, ये सेटिंग को ओपन करना है, ये वाली सेटिंग को बंद कर देना है। अब ये सारी सेटिंग करने के बाद एक बार आपको अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करना है, उसके बाद दोबारा से स्विच ऑन करना है। तो दोस्तों आपके मोबाइल पर जो ऐड आ रही थी वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। आपको एक काम और कर लेना है जो मैं आपको बताना भूल गया। जो ऐप आपसे डाउनलोड हुई थी वो आपके फाइल मैनेजर में भी होगी। आपको फाइल मैनेजर को ओपन करना है। फाइल मैनेजर को आप जब ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स वाले सेक्शन में आना है। इसके बाद ऊपर में दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप इंस्टॉल फाइल्स APK, आपको इस पर क्लिक करना है तो वो ऐप आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आपसे गलती से डाउनलोड हो गई थी, इस ऐप को आपको यहाँ से डिलीट कर देना है फाइल मैनेजर से भी। यहाँ पर आपको क्लिक करना है थ्री डॉट पर, मूव टू ट्रैश पर क्लिक करना है, नीचे डिलीट बटन पर क्लिक कर देना है। यहां से भी ऐप डिलीट हो जाएगी तो हमेशा के लिए आपके मोबाइल पर ऐड बंद हो जाएगी। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।